And welcome you all to Beat the Street. आज हम एक ऐसी कंपनी के बारे में बात करने वाले हैं जो पिछले ही साल लिस्ट हुई थी और उसके ऊपर आप देख सकते हैं कितना तगड़ा रिटर्न दिया है एक ही साल के अंदर कंपनी ने। लिस्टिंग के बावजूद जो सितंबर में जब लिस्टिंग हुई कंपनी ने छः सौ तीन सौ मतलब डबल तो लिस्टिंग हुई थी, तीन सौ रुपये के करीबन शेयर का इशू प्राइस था, बट छः सौ पे लिस्टिंग हुई और छः सौ के बाद आप देख सकते हैं शेयर का अभी प्राइस क्या चल रहा है सिक्सटीन हंड्रेड, और ऑलरेडी ये शेयर करीबन दो हज़ार रुपये के लेवल्स टच करके आ चुका है। पूरा शेयर ने आप देख सकते हैं करीबन चार गुना से भी ज़्यादा, और अगर आप बोलेंगे लिस्टिंग प्राइस तो तीन सौ रुपये से तो छः गुना से भी ज़्यादा के रिटर्न ऑलरेडी कंपनी दे चुकी है। बट क्या कंपनी में अभी भी यहाँ पर जान बाकी है और क्या रैली होना बाकी है, तो वो आज हम इस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं। साथ ही साथ कंपनी के क्वार्टर फोर रिजल्ट्स आ चुके हैं जिसमें हम डिस्कस करने वाले हैं कि वो कंपनी किस तरीके से टर्न अराउंड हुई है और साथ ही साथ कंपनी के क्या क्या प्रोडक्ट लॉन्च हुए हैं, कितने कस्टमर नए ऐड हुए हैं और साथ ही साथ कंपनी को किस तरीके का रिस्पॉन्स मिल रहा है कस्टमर की तरफ से भी और साथ ही साथ प्रॉफिट आफ्टर टैक्स और इन सब के डिटेल डिस्कशन करने वाले हैं। अगर अभी तक आपने हमारा Telegram ग्रुप ज्वाइन नहीं किया है तो Telegram ग्रुप जरूर ज्वाइन कर लें, जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन में गिवन है, या फिर आप beat the street direct search कर सकते हैं Telegram पर जाकर, और जो पहला जो ग्रुप आएगा वो आपको यहाँ पर सबसे ज़्यादा अपडेट्स, सबसे फास्टेस्ट अपडेट्स क्वार्टर फोर से रिलेटेड और सारी न्यूज़ से रिलेटेड, पूरी इंडिया की सारी न्यूज़ जो भी शेयर मार्केट से रिलेटेड होती है वो सारी हम सबसे पहले देने की कोशिश करते हैं। वहाँ पर रिपोर्ट्स भी होती है, कॉन कॉल्स भी होती है, तो आपको हर तरीके से अपडेट रखने की कोशिश की जा रही है और वो सबसे फास्टेस्ट है, ये मैं गारंटी लेता हूँ। और आप उसे ज्वाइन करें जल्दी से जल्दी, क्योंकि वहाँ पर तीन हज़ार बत्तीस सौ लोग ऑलरेडी ज्वाइन कर चुके हैं। अब आ जाते हैं कंपनी के रिजल्ट्स और क्वार्टर फोर के पीपीटी के ऊपर। रूट मोबाइल्स एक जानी मानी कंपनी है। अगर हम बात करते हैं डिजिटल बिजनेसेस में, डिजिटल बिजनेसेस में कंपनी का रेवेन्यू की बात करें चौदह हज़ार दो सौ बाईस मिलियन का रेवेन्यू फाइनेंशियल ईयर 2021 में बनाया। इबिटा की बात करें 1756 मिलियन का और प्रॉफिट आफ्टर टैक्स में भी तगड़ा 1328 मिलियन का। इसके अलावा बात करते हैं कंपनी का जो कैश फ्लो फ्रॉम ऑपरेशन है वर्सेस टू इबिटा का जो परसेंटेज है वो भी काफ़ी तगड़ा है। और इस तरीके की कंपनीज में हमेशा अच्छा कैश फ्लो होता है, क्योंकि कंपनी एक सर्विस बेस्ड इंडस्ट्री में काम करती है जहां पर जो कैश फ्लो होता है वो काफ़ी तगड़ा होता है। मार्केट कैपिटलाइजेशन की बात करें तो कंपनी काफ़ी हद तक बहुत ही सही परफॉर्म किया है शेयर ने, और अभी थोड़ा टाइम में कंसल्टेशन होता हुआ नजर आ रहा है, बट TARGET PRICE हम आपको वीडियो के एंड में डिस्कस करेंगे, तो वीडियो को स्किप मत करो, समझो पूरी चीज़ किस तरीके से और शेयर में क्यों मूवमेंट आ रहा है और यहाँ से क्या शेयर प्राइस बढ़ सकती है या नहीं। Thirty two point three billion transaction company ने फाइनेंशियल ईयर ट्वेंटी वन में किए हैं। वहीं ट्वेंटी परसेंट डिविडेंड रिकमेंडेशन है, मतलब करीबन दो रुपये का शेयर डिविडेंड कंपनी ने रिकमेंड किया है। Seven strategy located cloud data centers company के पास हैं और कंपनी ने full stack A to P analytics, firewall, S M S C, M M S C solutions deployed from for M N O globally, मतलब मल्टीनेशनल ऑपरेशंस यहाँ पर कंपनी ने काफ़ी सारे किए हैं और साथ ही साथ नए नए प्रोडक्ट्स भी लॉन्च किए हैं और एनालिटिक्स के प्लेटफॉर्म भी लॉन्च किए हैं। तो अब फाइनेंशियल ईयर ट्वेंटी वन की हाईलाइट्स में अपन स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले रेवेन्यू की बात करते हैं। फाइनेंशियल ईयर ट्वेंटी में कंपनी का मात्र रेवेन्यू नौ हज़ार पाँच सौ तिरसठ मिलियन रुपीस का था, जो बढ़कर चौदह हज़ार बासठ मिलियन रुपीस का हो चुका है। मतलब कि नौ सौ छप्पन करोड़ से बढ़कर चौदह सौ छः करोड़, पाँच सौ करोड़ का इजाफा। I think it's a good number on year on year basis. 47% की ग्रोथ यहाँ पर देखने को मिलती है पूरे ईयर से ईयर कंपैरिजन हम जब करते हैं तो। वहीं ग्रॉस प्रॉफिट में 44% का मार्जिन इंप्रूवमेंट यहाँ पर मार्जिन परसेंटेज नहीं, मतलब कि एब्सोल्यूट नंबर में यहाँ पे ग्रोथ देखने को मिली, वो काफ़ी डिसेंट ग्रोथ है। और I think Covid के बाद इन, इस तरह की डिजिटल बिजनेस वाली कंपनियों में काफ़ी ग्रोथ देखने को मिलती है, क्योंकि ये जो कंपनियां हैं कोविड के बाद, क्योंकि जिस तरीके से फ्यूचर एक्सेलरेट होता हुआ नजर आ रहा है और कोविड एक कैटलिस्ट बन चुका है फ्यूचर का, तो यहाँ पर ऐसे बिजनेसेस ग्रो करेंगे जो ऑनलाइन होते हैं या आप कह सकते हैं डिजिटलाइज करने की जो कोशिश चल रही है वो इस कंपनी का काम है। तो इस कारण ही यहाँ पर ग्रोथ होती हुई नजर आ रही है। इबिटा मार्जिन की बात करें तो 10% से 12.5% मतलब दो पॉइंट दो परसेंट के लमसम का यहाँ पर गेन देखने को मिलता है, जो भी काफ़ी डिसेंट नज़र आता है। हज़ार रुपये से सत्रह सौ छप्पन मिलियन रुपीज़ का यहाँ पर इंक्रीमेंट देखने को मिलता है। एडजस्टेड प्रॉफिट आफ्टर टैक्स की बात करते हैं तो भी यहाँ पर 2% के लमसम का गेन देखने को मिलता है। और वहीं अगर हम बात करते हैं टोटल ओवरऑल एब्सोल्यूट नंबर की तो 799 मिलियन मतलब कि 79 करोड़ से बढ़कर 146 करोड़ हो चुका है, जो कि 84% की year on year strong growth company ने दी है। और I think इस पूरे इस सॉफ्टवेयर एज ए सर्विस वाली और डिजिटल बिजनेस में कंपनी एक बहुत ही अच्छी कंपनी मानी जाती है। और I think इन्होंने काफ़ी तगड़ा परफॉर्मेंस दिया है, जिसके हाईलाइट्स आपको मैंने अभी सबसे पहले स्टार्टिंग में बता दिए हैं। तो ये जो चीज़ें हैं वो कंपनी को एक यूनिक प्रपोजिशन में खड़ा करती है। आप देख सकते हैं recorded profit after tax is increase from 528 million से 1328 मिलियन हो चुका है, जो कि करीबन आप देख सकते हैं उसकी वृद्धि जो हुई है वो आप देख सकते हैं करीबन 150% से भी ज़्यादा की यहाँ पर हुई है। तो ये जो ग्रोथ है वो काफ़ी तगड़ी ग्रोथ यहाँ पर कंपनी ने दी है। इसके अलावा अगर हम बात करें कंपनी के क्वार्टरली कंपनी के क्वार्टरली रेवेन्यू की, तो पिछले क्वार्टर के कंपैरिजन में थोड़ा सा यहाँ पर ट्रैक्शन देखने को मिलता है। अगर हम बात करें पिछले क्वार्टर के कंपैरिजन में तो, बट ओवरऑल अगर हम बात करें पूरे साल कंपनी ने जो फाइनेंशियली परफॉर्म्ड किया है वो काफ़ी तगड़ा किया है। पिछले साल से कंपैरिजन करना इसलिए सही नहीं है क्योंकि पूरी तरह से लॉकडाउन था और पहली बार कभी पूरे वर्ल्ड में लॉकडाउन लगा था, तो वहाँ पर ऑपरेशन ज़रूर होल्ड हुए थे, बट फिर भी कंपनी ने अच्छा परफॉर्मेंस किया है। पिछले साल के कंपेरिजन में थर्टी सिक्स परसेंट की ग्रोथ। ग्रॉस प्रॉफिट की बात करें तो 69% की ईयर ऑन ईयर बेसिस पे ग्रोथ देखने को मिलती है। वहीं अगर हम बात करें पिछले क्वार्टर से तो यहाँ पर 18% से 22% का राइज है, तो 4% का राइज यहाँ पर बहुत ही तगड़ा ग्रोथ माना जा सकता है। क्वार्टर ऑन क्वार्टर एनालिसिस में 694 से बढ़कर 796 का ग्रॉस प्रॉफिट यहाँ पर कंपनी ने दिया है। इबिटा की बात करें तो 11.6% से 14.2% और पिछले साल के कंपैरिजन 9.5% से 14.2%, पाँच percent increment, five percent increment in EBITDA is a very very good number. Year on year basis पे 105% की ग्रोथ कंपनी ने दी है। प्रॉफिट आफ्टर टैक्स में भी कंपनी ने काफ़ी तगड़ा परफॉर्मेंस दिया है और ईयर और ईयर ऑन ईयर बेसिस पे 174 एडजस्टेड प्रॉफिट आफ्टर टैक्स है ये, तो वो यहाँ पर कंसीडर किया गया है। तो आप उससे कंफ्यूज ना हो कि ऊपर जो प्रॉफिट आफ्टर टैक्स बोला वो यहाँ पर क्यों नहीं है। ये एक एडजस्टेड प्रॉफिट आफ्टर टैक्स है, जिसका मतलब होता है कि यहाँ पर जो एडजस्ट किया गया है नॉन कैश अमोर्टाइजेशन जो भी होते हैं उनको हटाया गया है, जो इंटेंजिबल एसेट से रिलेटेड होते हैं। इंटेंजिबल एसेट मतलब कि कोई पेटेंट और कॉपीराइट और इनसे रिलेटेड जो भी अमोर्टाइजेशन है उसे हटा के यहाँ पर जो है वो एडजस्ट करके फिर यहाँ पर निकाला गया है प्रॉफिट आफ्टर टैक्स 394। तो ये भी काफ़ी अच्छी ग्रोथ की है और 174% का यहाँ पर ग्रोथ कंपनी का देखने को मिलता है। सबसे इंपॉर्टेंट होता है कंपनी डिजिटल कंपनियों में क्लाइंट डाइवर्सिफिकेशन, और आप देख सकते हैं सबसे ज़्यादा यहाँ पर कंपनी ने कंपनी के क्लाइंट्स तो बड़े ही हैं। अगर हम देखते हैं कंपनी के टॉप फाइव क्लाइंट, तो टॉप फाइव क्लाइंट्स यहाँ पर आप देख सकते हैं, जहाँ पर 25% रेवेन्यू 2018 में यहाँ पर कंपनी के टॉप फाइव क्लाइंट्स आता था, अभी 45% रेवेन्यू उनसे आता है। मतलब कि टॉप फाइव क्लाइंट से कंपनी का अभी रेवेन्यू आप बता सकता हूँ 45% निकल के आता है, जो काफ़ी हाई कॉन्सेंट्रेशन है। और यही है इस इंडस्ट्री का सबसे बड़ा जो लोचा है वो यही है कि यहाँ पे क्लाइंट का जो वो होता है ना कंसंट्रेशन काफ़ी ज़्यादा है, डाइवर्सिफिकेशन कम है। बट अगर हम बात करते हैं कंपनी की ओवरऑल, तो टॉप टेन क्लाइंट से कंपनी का 59% रेवेन्यू निकल के आता है, मतलब कि 60% कंपनी केवल 10 टॉप कस्टमर्स के कारण चल रही है। तो ये यहाँ पे थोड़ा सा कंसर्न पैदा करता है। बट ओवरऑल इंडस्ट्री जिस तरीके से इंप्रूव हो रही है, ग्रो हो रही है, आई थिंक आने वाले सालों में ये चीज़ें चेंज होती जाएगी। और यहाँ तक कि टी सी एस में भी ऐसा होता है, तो आई डोंट थिंक कि यहाँ पर कोई ऐसी इशू होने की बात है, क्योंकि डिजिटल बिजनेस सारे इसी तरीके से काम करते हैं। काफ़ी बड़ी कंपनियां इनको हायर करती है और उसके कारण थोड़ा क्लाइंट कंसंट्रेशन रहता है और रेवेन्यू वहाँ पर आना बनता है। अगर हम क्लाइंट्स की बात करते हैं तो 15 मिलियन डॉलर के कंपनी के पास आप देख सकते हैं फाइनेंशियल ईयर 2018 में यहाँ पर कोई क्लाइंट नहीं था, और फिर फाइनेंशियल ईयर 19 की बात करें तो एक क्लाइंट हुआ और अभी दो क्लाइंट है। बट अगर हम बात करते हैं ओवरऑल क्लाइंट की, तो यहाँ पर कोई पिछले साल के कंपेरिजन में कोई क्लाइंट इंप्रूव नहीं हुआ, बट 10 मिलियन डॉलर में एक क्लाइंट ऐड हुआ है, 10 मिलियन डॉलर से जो ज़्यादा का है। और वहीं अगर हम 5 मिलियन डॉलर की अगर हम क्लाइंट की डील की बात करें तो यहाँ पर तीन क्लाइंट ऐड हुए हैं। तो आप देखेंगे तो 10 मिलियन डॉलर का एक क्लाइंट और फाइव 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 मतलब 15 मिलियन, मतलब टोटल 25 मिलियन डॉलर के यहाँ पर क्लाइंट्स ऐड हुए हैं। 1 मिलियन डॉलर के 10 क्लाइंट ऐड हुए हैं, तो 35 मिलियन डॉलर की कंपनी ने इस साल का करीबन आप कह सकते हैं क्लाइंट्स और ऐड किए हैं। तो ये काफ़ी अच्छा है और काफ़ी पॉजिटिव है। आप ओवरऑल अगर ये देखेंगे तो आपको काफ़ी बड़ा लगेगा, क्योंकि ये जो कंपनी है वो जिस तरीके से इस साल ग्रो हुई है वैसी एक्सपोनेंशियल ग्रोथ आम कंपनीज में देखने को नहीं मिलती है। अगर हम बात करते हैं इंटरप्राइज कस्टमर कंट्रीब्यूटिंग, तो कस्टमर ए कस्टमर का जो कंट्रीब्यूशन है यहाँ पर लगातार कंपनी में बढ़ता जा रहा है। Growth trend witness in top 15 enterprise customers, तो यहाँ पर अच्छी खासी ग्रोथ कंपनी की देखने को मिलती है। रेवेन्यू आप देख सकते हैं किस तरीके से बढ़ा है कस्टमर वन से लेकर कस्टमर 15 तक। स्ट्रॉन्ग रिकरिंग रेवेन्यू की बात करते हैं तो रिकरिंग रेवेन्यू यहाँ पे कंपनी ने नेट रेवेन्यू में 147 परसेंट का रिटेंशन यहाँ पे कंपनी ने दिया है, जो काफ़ी पॉजिटिव है कंपनी के लिए। Zero churn in top 50 customers in financial year 2021, मतलब कि कोई भी कस्टमर जो टॉप 50 कस्टमर्स में आते हैं वो यहाँ पर ज़्यादातर लोग छोड़ के नहीं जा रहे हैं और एक रिपीटेटिव यहाँ पे कस्टमर का रिटेंशन है, जिसके कारण काफ़ी हेल्प मिलती है कंपनी को ग्रो करने में। इसके अलावा टॉप कंट्रीज़ हैं जहाँ से कंपनी ग्रो हो रही है, तो आप देख सकते हैं किस तरीके से कंपनी ने ग्रो किया है पिछले आप फाइनेंशियल ईयर 19 से अगर हम 21 की बात करें तो आप देख सकते हैं ग्रोथ कितनी तगड़ी कंपनी ने दी है और हर आप कह सकते हैं कि हर सेगमेंट में कंपनी ने यहाँ पे परफॉर्मेंस दी है। हर हर यहाँ तक कि कंट्री में भी यहाँ पर कंपनी ने अच्छी परफॉर्मेंस दी है, तो इसमें कोई डाउट नहीं है, कंपनी काफ़ी अच्छी है। रेवेन्यू मोमेंटम काफ़ी तगड़ा है, आप देख सकते हैं रेवेन्यू सेल्स और न्यू प्रोडक्ट सेल्स, तो न्यू प्रोडक्ट से यहाँ पे करीबन फाइनेंशियल ईयर क्वार्टर फोर में 108 से 130 मिलियन की सेल्स कंपनी ने दी है। तो नए प्रोडक्ट जो कंपनी लॉन्च कर रही है वो काफ़ी तगड़े हैं और उसके कारण यहाँ पे सेल्स बढ़ती हुई नजर आ रही है। Pandemic has accelerated adoption of next generation messaging channel और enterprise voice solution, IP based messaging, unified communication solution among others, और ये कंपनी इसमें माहिर है। आप आपको भी पता होगा कि ये जो पूरी Route Mobile की जो कंपनी है वो मैसेजिंग बेस्ड सर्विसेज, सॉफ्टवेयर की जो सर्विसेज होती है, आईपी बेस्ड मैसेजिंग सर्विसेज में इनका सबसे बड़ा नाम आप कह सकते हैं है, और वही इनको यहाँ पर हेल्प कर रहा है ग्रो होने में। और जो कंपनी ने नया प्रोडक्ट लॉन्च किया था उसके कारण आप देख सकते हैं 49 की जहाँ रेवेन्यू होती थी वो 130 की है, मतलब कि करीबन 2.5x का यहाँ पर रेवेन्यू बढ़ता हुआ नज़र आता है। I am so sorry, forty nine से 130, तो आप देख सकते हैं fifteen to two point five X, sorry I am so sorry कि टू पॉइंट फाइव एक्स का रेवेन्यू कंपनी के नए प्रोडक्ट से आया है और वो ग्रोथ हो रहा है। और आने वाले क्वार्टर्स में अगर ये और इसी तरीके से ग्रो होएगा तो आप देख सकते हैं सेल्स बढ़ती हुई नजर आएगी। क्वार्टर फोर में पिछले क्वार्टर के कंपेरिजन में थोड़ी सी कम थी सेल्स, बट ओवरऑल अगर हम देखें पूरे ईयर वाइज तो यहाँ पर काफ़ी तगड़ी सेल्स कंपनी ने दी है। सी ए जी आर की बात भी कर लेते हैं साथ ही साथ, तो रेवेन्यू में यहाँ पे ट्वेंटी नाइन परसेंट की सी ए जी आर है पिछले फाइनेंशियल ईयर नाइनटीन से ट्वेंटी वन तक। वहीं इबिटा में हम बात करें तो फाइनेंशियल ईयर नाइनटीन से ट्वेंटी वन तक टेन पॉइंट थ्री परसेंट का इबिटा और इबिटा मार्जिन हुआ करता था, वो बढ़कर ट्वेल्व पॉइंट फाइव परसेंट हो चुका है। काफ़ी तगड़े नंबर्स यहाँ पे कंपनी ने पोस्ट किए हैं इस क्वार्टर में, कोई डाउट ही नहीं है जिसमें। हाई ऑपरेटिंग लेवरेज भी कंपनी का है। वहीं अकाउंट रिसीवेबल का एनालिसिस करें तो ट्रेंड इन अकाउंट रिसीवेबल है जो पिछले साल के कंपेरिजन में यहाँ पे थोड़ा इंप्रूव हुआ है। और जो डे सेल्स आउटस्टैंडिंग होती थी वो पहले सिक्सटी सिक्स हुआ करती थी, जो अभी फिफ्टी फाइव है। वहीं अगर हम एजिंग एनालिसिस की बात करें तो कंपनी के जो 88% कस्टमर है वो तीन महीने के अंदर पेमेंट कर देते हैं, तो ये काफ़ी अच्छी बात है। वहीं ट्रेड पेबल में थोड़ा सा यहाँ पे इंक्रीज देखने को मिला और वो मेरे हिसाब से ओवरऑल I don't think कि यहाँ पर कोई ज़्यादा कंसर्न का विषय है और इसमें कोई ज़्यादा 73 से 80 I don't think it's much difficulty for the company, but I think overall अगर हम बात कर लेते हैं अभी तो profit after tax is good.
Total revenue is good and I think overall level पे अगर हम इस कंपनी के एनालिसिस की बात करें तो यहाँ पर अभी हम पहले आपको लेकर चलते हैं स्क्रीनर डॉट इन की वेबसाइट पे, और स्क्रीनर डॉट इन पे यहाँ पर आपके सामने है सबसे पहले कंपनी के बारे में कुछ updates. Eight thousand eight eight thousand eight sixty nine crore की कंपनी का मार्केट कैप हो चुका है। और अगर हम बात करते हैं कंपनी ने सिक्स ट्वेंटी फाइव का लो मारा है और नाइनटीन एटी का हाई मारा है। और इसके अलावा हम बात करने वाला था जो मेरे को आपको सबसे बढ़िया चीज़ दिखानी थी, कंपनी ने डेट को रिड्यूस किया है और साथ ही साथ रिटर्न ऑन इक्विटी कंपनी का ट्रैक रिकॉर्ड के हिसाब से good return on equity company ने दिया है ट्वेंटी सेवन परसेंट का। वहीं अगर हम बात करते हैं जून ट्वेंटी नाइनटीन से अगर हम इंक्रीमेंट इंक्रीमेंट इन सेल्स की देखते हैं तो two eighty two I am sorry two thirty से जो सेल्स है वो बढ़कर टू थ्री सिक्सटी टू करोड़ की हो चुकी है। और ई पी एस आप देख सकते हैं किस तरीके से बढ़ा है। पिछले साल जब कंपनी लिस्ट हुई उसके बाद फाइव पॉइंट सेवन एट से बढ़कर सिक्स पॉइंट वन थ्री का ई पी एस हो चुका है, जो कि कंपनी के लिए great I think it's its increment is good. And ये है स्टैंड अलोन लेवल पे। वहीं अगर हम कंसोलिडेटेड लेवल पे बात करें तो भी ट्वेंटी थ्री पॉइंट वन का मार्च ट्वेंटी वन का यहाँ पे नंबर आता है, जो कि काफ़ी डिसेंट नंबर आई थिंक है किसी भी इस तरीके की कंपनी के लिए। सेल्स काफ़ी बड़ी है तगड़े नंबर से, और I think operating profit margin आप देख सकते हैं बारह परसेंट का है। और अगर पिछले सालों में कंपनी ने बाईस परसेंट का दिया है तो कंपनी लगातार इस पर फोकस कर रही है और आने वाले समय में मेरे हिसाब से ऑपरेटिंग मार्जिन भी यहाँ थोड़ा थोड़ा सुधरता हुआ नज़र आएगा, जो आगे हेल्प करेगा कंपनी को सुधरने के लिए। कैश फ्लो की बात करें तो cash flow is good and वहीं अगर हम शेयर होल्डिंग पैटर्न की बात करें तो वो देखना काफ़ी इंपॉर्टेंट है। सितंबर ट्वेंटी के बाद से आप देख सकते हैं दिसंबर ट्वेंटी में यहाँ पर एफ आई ने अपनी होल्डिंग बढ़ाई और वो वापस बढ़ाते गए, तो दस परसेंट की होल्डिंग से अब ये देख सकते हैं सिक्सटीन परसेंट के लमसम होल्डिंग हो चुकी है। वहीं डी I ने अपनी होल्डिंग को घटाया है रूट मोबाइल के रूट मोबाइल में। वहीं प्रोमोटर्स की बात करें तो डिसेंट यहाँ पे सिक्सटी फाइव परसेंट की शेयर होल्डिंग कंपनी की है और उसके अलावा पब्लिक की शेयर होल्डिंग है। तो मेरे हिसाब से कंपनी में पोटेंशियल है, तभी एफ आई आई इतना पैसा लगा रहे हैं और फिफ्टीन परसेंट की शेयर होल्डिंग एफ आई की है। अभी अगर आपको ट्रेडिंग सेटअप की बात करें और TARGET PRICE की बात करें तो अब आपको लेके चलते हैं ट्रेडिंग व्यू की वेबसाइट पे, जहाँ पे हम डिस्कस करेंगे चार्ट किस तरीके से कंपनी का बोलता है कि अब यहाँ पर क्या होने वाला है चार्ट के मुताबिक। तो ये पहले खुला हुआ है शक्ति पंप, जिस पे हमने डिस्कस किया था लेटेस्ट वीडियो में। अब हम आपके सामने लाते हैं Route Mobile Route Mobile. तो Route Mobile में आप देखते हैं क्या हुआ है परफॉर्मेंस, ये आप देख सकते हैं। ये देखिए तगड़ा परफॉर्मेंस है। एक ट्रेंड लाइन आपको मैं दिखाता हूँ, ये ट्रेंड लाइन जब से शेयर परफॉर्म किया है और अब मेरे हिसाब से ये अच्छा सपोर्ट बन चुका है। फिफ्टीन हंड्रेड सिक्सटीन हंड्रेड का एक स्ट्रॉन्ग सपोर्ट यहाँ पे बन चुका है और एक कंसोलिडेशन भी यहाँ पे हो चुका है। तो अब ये कंसोलिडेशन हो चुका है, वो भी कंप्लीट हो चुका है। और यहाँ से जो अपना पहला TARGET होगा, अभी देखो fifteen I think fifteen forty nine के आज थोड़ा सा आज भी नीचे था शेयर, बट TARGET वन मेरा होगा और ये ऊपर बढ़ने वाला, I have no doubt about it.
शेयर काफ़ी अच्छा है, थोड़े से वैल्यूएशन नहीं है। अगर आपने Route Mobile versus Tanla Industries की वीडियो नहीं देखी है तो ये मैं रिकमेंड करूंगा, आप इसको सर्च कर सकते हैं, Route Mobile versus Tanla Industries beat the street, आपको वीडियो मिल जाएगी, लिंक डिस्क्रिप्शन में भी डाल दूंगा। TARGET वन आपको मैं बता देता हूँ एटीन हंड्रेड है, जो सबसे पहले कभी भी टच हो सकता है। अभी मैं जो फिफ्टीन फोर्टी नाइन का जो TARGET है वो कभी भी एटीन हंड्रेड जा सकता है। जो ये पहला आप देख सकते हैं, जो पहला सपोर्ट यहाँ पे मुझे पहला आपका TARGET आपको दिख रहा है। इसके अलावा जो नीचे की तरफ आपके लिए सपोर्ट बना हुआ है वो है फोर्टीन हंड्रेड रुपीज़ का। तो ये आप कह सकते हैं कि एक नीचे का बेस अगर मैं बोल सकता हूँ इसको, तो फोर्टीन हंड्रेड का नीचे का बेस है। इससे नीचे अगर जाता है तो यहाँ पे और बड़ा करेक्शन देखने को मिल सकता है, बट मेरे हिसाब से जाएगा नहीं क्योंकि कंपनी के नंबर्स काफ़ी अच्छे हैं। TARGET वन जो है वो अपर साइड में एटीन हंड्रेड है और ये करीबन आपका एक या दो दो महीने या तीन महीने में यहाँ पे अचीव हो जाएगा। वहीं TARGET टू की बात करूँ तो मेरे को लगता है कि शेयर यहाँ पर बाईस सौ या तेईस सौ रुपये के लेवल्स दिखा सकता है, वो भी अराउंड सिक्स मंथ। तो यहाँ से काफ़ी बड़े रिटर्न्स की मेरे को संभावना लगती है और वो आप इसको ख़रीदारी करके चलें क्योंकि ये ओवर टाइम आपको अच्छा रिटर्न देने वाला है। और ये देखिए आप ऑलरेडी ये दो हज़ार रुपये के लेवल एक बार टच करके मतलब कि दो हज़ार तक जाके और फिर वापस वहाँ से रिटर्न हुआ है। तो आई थिंक स्टॉक में काफ़ी पोटेंशियल है और जिस तरह से एफ आई आई ने बाइंग की है और जो कंपनी के कंपनी के फंडामेंटल्स हैं वो काफ़ी स्ट्रॉन्ग है। तो आने वाले समय में यहाँ पे जो कंपनी ने डील्स किए कस्टमर के लिए हैं वो यहाँ पर हेल्प करेंगे कंपनी के रेवेन्यू को ग्रो करने में और आने वाले क्वार्टर्स में अच्छे रिजल्ट्स आपको यहाँ पर देखने को मिल सकते हैं। वापस कोविड की वेव आ चुकी है, डिजिटल बिजनेसेस ग्रो कर रहे हैं और कंपनी एक one of the pioneer in the in their own space. तो यहाँ पे ग्रोथ की एक फुल पोटेंशियल है और यहाँ पर आप देख सकते हैं ये टारगेट्स आप लिख के रख लें और इसके बारे में हम वापस लगातार वीडियो बनाते रहते हैं। तो Route Mobile Tanla Industries पे कल वीडियो आने वाली है, जो उनके रिजल्ट्स कल अनाउंस होने वाले क्वार्टर फोर के, तो उसके लिए आप चैनल को सब्सक्राइब करके रखें, वीडियो शेयर करें, लाइक करें और Telegram ग्रुप ज्वाइन करें अगर वहाँ पर नहीं किया है तो वहाँ पर सबसे फास्टेस्ट अपडेट देने की कोशिश रहती है। इसके अलावा आपके लिए कोई सुझाव है तो कमेंट सेक्शन आपके लिए है, वहाँ पर आप लिख सकते हैं। कोई शेयर आपको लगता है वहाँ पे एनालिसिस करना चाहिए तो वो भी हम आपके लिए कर देंगे। तो thank you so much, video को यहीं एंड करते हैं। आप Route Mobile को ज़रूर अपनी रडार पर रखें, ये टारगेट्स हैं और ये लेवल्स रहेंगे जिन्हें आप रिकमेंड कर सकते हैं। Thank you so much.